अगर आपके पास redmi note 12 या 12 Pro है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। तो इसके लिए जाएंगे आप सेटिंग पे, स्क्रॉल करेंगे और ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा मैनेज ऐप का। मैनेज ऐप पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे काफ़ी सारे ऐप्स एप्लीकेशंस आ जाएंगे जितने भी आपके फ़ोन में हैं। अब यहाँ पे थ्री डॉट पे जाएंगे आप, यहाँ पे default app का ऑप्शन देखेंगे, default app पे क्लिक कर लेंगे। अब default app में लॉन्चर जो है वो आपका सिस्टम लॉन्चर ही रहेगा। डायल पे आप चेंज कर सकते हैं, अगर ट्रू कॉलर वगैरह है तो इसको आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से, सॉरी। इसके बाद मैसेजेस आ जाता है, तो मैसेजेस में भी अभी एक ही मैसेज है। और यहाँ पे ब्राउज़र है, तो ब्राउज़र में देख सकते हैं एक ओपेरा ब्राउज़र है, एक क्रोम है। तो जिससे आप ज़्यादा सर्फिंग करते हैं, जिस पे आपको भरोसा है, वो ब्राउज़र आप सेलेक्ट करके बैक कर लेंगे। और सेम चीज़ कैमरा, अगर दो तीन है तो इसको चेंज कर लेंगे। गैलरी को आपका भी कोई भी सिलेक्टेड नहीं है, इसीलिए जब आप ओपन करते हैं कोई चीज़ या शेयर करते हैं तो दो तीन ऑप्शन आते हैं, तो इसमें से कोई सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैं गैलरी पे क्लिक कर लूँगी। इसके बाद बैक और म्यूज़िक वगैरह एक बार आप चेंज कर लेंगे, ठीक है। वीडियो के लिए मैं फाइल मैनेजर, तो इस टाइप से आप यहाँ पे चेंज कर लीजिएगा डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशंस को। और अगर कोई छेड़छाड़ हो गई हो तो रीसेट पे क्लिक कर लेंगे तो आपकी जो सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगी, लेकिन कुछ डिलीट नहीं होगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।